Hello class ninth, welcome in AK Study. मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे चैप्टर नंबर टू यानी कि Polynomials पे बेस्ड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और इसके अलावा अगर आप क्लास नाइन्थ के फाइनल एग्जाम में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो आप ये मास्टर कोर्स ले सकते हैं, ये मैथ्स के लिए होगा और ये आपको मिलेगा वेबसाइट पे। वेबसाइट है AK Study डॉट इन। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। जो यहाँ पे पहला क्वेश्चन है इसमें बोला गया है if x plus y is equal to twelve and x y is equal to twenty seven, find the value of x cube plus y cube. मतलब हमें एक्स प्लस वाई की वैल्यू दी गई है ट्वेल्व, एक्स इंटू वाई की वैल्यू है ट्वेंटी सेवन, हमें निकालनी है इसकी वैल्यू। तो देखो इसके लिए हम क्या करेंगे, अपने पास फॉर्मूला है एक्स प्लस वाई की होल क्यूब का, ठीक है। अगर हम ये लगाएं तो हमें मिलेगा x cube plus y cube plus three x y bracket के अंदर एक्स प्लस वाई। हमें क्या करना है, डायरेक्ट यहाँ पे वैल्यूज़ पुट कर देनी है, जो हमें चाहिए वो मिल जाएगा। जैसे x प्लस वाई जो ब्रैकेट के अंदर दिख रहा है इसकी वैल्यू कितनी है ट्वेल्व, तो यहाँ पे आ गया ट्वेल्व, ठीक है। बाहर यहाँ पे क्यूब लगा हुआ है लगा दो, is equal to x cube plus y cube, यानी इसकी वैल्यू तो हमें फाइंड आउट ही करनी है, तो इसको कुछ मत करो, इसको ऐसे ही कॉपी कर दो। इसके अलावा अब देखो हमें क्या यार, एक्स इंटू वाई की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी सेवन, इसकी वैल्यू पुट कर दो बस, ठीक है ना। तो बहुत बार क्वेश्चन देखने में लगता है कि बहुत अजीब सा है, बट वो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन होते हैं कई बार, ठीक है। तो क्वेश्चन देख के मत घबराना। यहाँ पर देखो कितना एक्स प्लस वाई, फिर से वही ट्वेल्व, तो यहाँ पे लिख दिया। अब हमें कैलकुलेट कर लेना है बस, ठीक है। ट्वेल्व का क्यूब कितना होता है सेवनटीन ट्वेंटी एट, ठीक है। अगर आपको याद है तो ठीक, नहीं तो मल्टीप्लाई करके देख लेना। यहाँ पे x cube plus y cube, अब यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है ना। थ्री इंटू ट्वेंटी सेवन कितना हुआ एट्टी वन, इंटू में कितना बचा हुआ है ट्वेल्व बचा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं ट्वेल्व से सीधा मल्टीप्लाई कर दूँ इसको तो कितना हो जाएगा, देखो ट्वेल्व इंटू वन ट्वेल्व होता है, यानी ट्वेल्व का टू कैरी गया वन, फिर ट्वेल्व एट जा नाइन्टी सिक्स और वन नाइन्टी सेवन, प्लस में कितना x cube plus y cube is equal to कितना सेवनटीन ट्वेंटी एट। तो यहाँ से x cube plus y cube की वैल्यू कितनी आ जाएगी सेवनटीन ट्वेंटी एट में से नाइन सेवन टू घटा दो, ठीक है, कितना बचेगा एट माइनस टू यानी सिक्स, ट्वेल्व माइनस सेवन यानी फाइव, सिक्सटीन माइनस नाइन यानी कि सेवन। तो सेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स इसकी वैल्यू आ गई। आप चाहो तो इसको लेफ्ट में लिख दो, जो वेरिएबल वाला पार्ट है x cube plus y cube is equal to, जो बाकी चीज़ें बच गई वो यहाँ पे राइट में लिख दो। तो ये हो गया। आप देखो जो अगला क्वेश्चन है इसमें क्या बोला गया, अगला जो क्वेश्चन इसमें बोला गया डिटरमाइन दी डिग्री, ठीक है, हमें डिग्री बतानी है। तो यहाँ पर जो इसका पहला हिस्सा है, ठीक है ना, फर्स्ट पार्ट, इसमें जो डिग्री है वो कितनी हो जाएगी। देखो डिग्री का मतलब क्या, अगर यहाँ पे जो भी पॉलिनोमियल है वो वन वेरिएबल में है तो मतलब कि हाईएस्ट एक्सपोनेंट उसका कितना है। तो यहाँ पे एक्स एक ही जगह दिख रहा है, इसका एक्सपोनेंट कितना है वन, तो इसकी डिग्री हो गई वन। अगर मैं बात करूँ इस दूसरे वाले हिस्से की, ठीक है, तो यहाँ पे डिग्री कितनी है जीरो, यहाँ पे डिग्री कितनी है जीरो, क्योंकि ये नॉन जीरो कांस्टेंट है, ठीक है ना भाई, जीरो के अलावा कोई कांस्टेंट होता है नॉन जीरो कांस्टेंट, तो उसकी डिग्री हम कितनी मानते हैं, जीरो। इसी तरह से अगर मैं इस थर्ड पार्ट की बात करूँ तो यहाँ पर देखो x की पावर थ्री है, यहाँ पे x raise to the power one है, यहाँ पे x raise to power five है, तो मैक्सिमम एक्सपोनेंट कितना मिल रहा है हमें, फाइव, तो इसका मतलब डिग्री कितनी हो जाएगी, फाइव। ठीक, अगर मैं बात करूँ चौथे पार्ट की, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट नहीं देखना है यहाँ पे थ्री यहाँ पे फोर नहीं, बल्कि अभी इसको सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे ये मल्टीप्लाई होगा अंदर। मेरे कहने का मतलब है अपने पास है वाई क्यूब, फिर ब्रैकेट के अंदर वन माइनस वाई की फोर, हालांकि आप देख के बता सकते हो यार, ठीक है ना। यहाँ पे यहाँ पे थ्री, जब आप यहाँ पे ये वाली टर्म मल्टीप्लाई होंगी तो यहाँ पे वाई रेस्ट पावर सेवन आ जाएगी, तो डिग्री सेवन है यहाँ पे, फिर भी मैं सॉल्व करके दिखा देता हूँ। तो वाई क्यूब वन जा वाई क्यूब हुआ है ना, इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो उसके बाद माइनस, फिर y cube into y raise to the power four कितना हो जाएगा, y raise to the power three plus four यानी सेवन। क्यों? क्योंकि इनके बेस एक जैसे हैं, जब बेस एक जैसा हो मल्टीप्लाई हो तो एक्सपोनेंट को हम ऐड कर देते हैं, मतलब थ्री प्लस फोर सेवन। तो यहाँ पे आप देखो हाईएस्ट एक्सपोनेंट सेवन नज़र आ रहा है, मतलब जो डिग्री है वो हो जाएगी सेवन। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें बोला गया है two forty nine square minus two forty eight square की वैल्यू इनमें से क्या आएगी। तो अगर आप अलग अलग स्क्वायर निकालोगे बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, तो सीधी सीधी बात यहाँ पे क्या लगाएंगे हम, फॉर्मूला। ठीक है, टू फोर नाइन का whole square minus two four eight का स्क्वायर, कौन सा फॉर्मूला लगेगा, x square minus y square. क्या होता है ये, एक बार दोनों को ऐड कर दो यानी कि एक्स प्लस वाई, और एक बार दोनों को माइनस कर दो। तो वही चीज़ यहाँ भी करेंगे, इसको हम एक्स मान लेंगे, इसको वाई मान लेंगे, तो एक बार इन दोनों को ऐड, एक बार इन दोनों को सब्ट्रैक्ट। ठीक, तो यहाँ से two four nine plus two four eight एक बार ऐड कर दिया, फिर two four nine minus two four eight subtract कर दिया। तो इनको अगर हम ऐड करेंगे तो कितना आएगा, फोर नाइन सेवन इंटू में कितना आएगा वन, ठीक है, क्योंकि इसमें से ये माइनस करोगे वन आएगा, तो इसको वन से मल्टीप्लाई करोगे फोर नाइन सेवन। ठीक है, कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन डी। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें हमें फैक्टराइज करना है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे यहाँ पे चलो लेट, ठीक है, ये जो है ना इसको मैं एक्स मान ले रहा हूँ, तो मैंने लिखा let x is equal to a minus b. ये जो चीज़ है ना इसको मैं वाई मान ले रहा हूँ, तो ये वाई हो गया बी माइनस सी। ये जो चीज़ है ना इसको मैं जेड मान ले रहा हूँ, तो जेड अपना हो गया सी माइनस ए। अब यहाँ पे खास बात क्या है कि अगर मैं एक्स और वाई और जेड को जोड़ूँ, ठीक है, तो इनको जोड़ के कितना आ रहा है, जीरो। कैसे देखो, मैंने लिखा x plus y plus z, ठीक, सबसे पहले एक्स है, एक्स की वैल्यू क्या है ए माइनस बी, तो मैंने एक्स की वैल्यू लिखी ए माइनस बी, फिर प्लस में हो गया है वाई, तो यहाँ पे प्लस में हम वाई की वैल्यू लिखेंगे जो कि है बी माइनस सी, तो मैंने इसकी वैल्यू लिख दी बी माइनस सी। फिर प्लस में क्या है यहाँ पे जेड, तो यहाँ पे जेड में लिख जेड की वैल्यू लिखेंगे जो कि कितनी है, जो कि है सी माइनस ए।
अब यहाँ देखो यार, ये सब कुछ कितना आ जाएगा, जीरो। क्यों? यहाँ पर ए माइनस ए जीरो हो गया, ये ख़त्म, ठीक है, बी माइनस बी जीरो हो गया, ये भी ख़त्म, सी माइनस सी जीरो हो गया, ये भी ख़त्म, ठीक है। तो यहाँ से अगर x plus y plus z की वैल्यू जीरो हो तो हमने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, ठीक है, क्या पढ़ा हुआ है कि अगर x plus y plus z zero है तो इसका मतलब होता है x cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z. कब लगता है ये formula? If x plus y plus z is equal to zero हो, जो कि है, यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, सबकी वैल्यू पुट कर दो। हमने x किसको माना था, x हमने माना था a माइनस बी, तो यहाँ पे आ जाएगा a minus b cube plus y, y हमने किसको माना था, y हमने माना था b माइनस सी को, तो यहाँ पे b माइनस सी आ गया किसकी जगह, इस y की जगह b माइनस सी क्यूब जो है वो यहाँ पे लगा दो। इसी तरह से प्लस में z का क्यूब है, ठीक है ना, इस z की जगह यहाँ पे इसकी वैल्यू रख दो, कितनी है, c माइनस ए। ऐसे इस तरफ भी, ठीक है, equal to three x, x की value a minus b into में वाई, वाई की value b minus c into में जेड, जेड की वैल्यू सी माइनस ए। तो यहाँ पर देखो हमें बोला गया था इसको फैक्टराइज करो, तो ये चीज़ तो देखो यही है सेम टू सेम, ठीक है, ये हो गया इसका फैक्टराइजेशन, ठीक। तो ये क्वेश्चन भी हो गया। तो अब आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है if x raise to the power fifty one plus fifty one is divided by this find the remainder, ठीक है। तो रिमाइंडर हम कैसे निकालते हैं, ये हमने पढ़ा था रिमाइंडर थ्योरम में कि जिससे भी डिवाइड करा जा रहा है उसको पहले आप जीरो के बराबर रख दो, यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकालो, कितने आएगी, माइनस वन। फिर जो भी पॉलिनोमियल, ठीक है, यहाँ पर है जिसको डिवाइड करना है उसमें ये एक्स की वैल्यू रख दो, तो x raise to the power fifty one plus fifty one था अपने पास, ठीक है ना, इसको पी एक्स बोल देते हैं इस पॉलिनोमियल को। अब मुझे एक्स की जगह माइनस वन रख देना है, तो मैंने एक्स की जगह माइनस वन रखा, तो एक्स की वैल्यू माइनस वन और उसकी raise to the power fifty one plus fifty one. आपको एक बात पता होनी चाहिए, वो बात क्या है कि अगर माइनस वन की पावर ऑड होगी तो आंसर आता है माइनस वन, अगर माइनस वन की पावर इवन हुई तो यहाँ पे आंसर आएगा प्लस वन। तो यहाँ पे minus one raise to the power fifty one है, फिफ्टी वन कैसा नंबर है, ऑड, तो इसका आंसर कितना आएगा, माइनस वन, ठीक है, ऑड नंबर चाहे जो भी हो, प्लस यहाँ पे क्या है फिफ्टी वन, तो यहाँ पे कितना बचेगा फिफ्टी, ठीक है। तो आंसर क्या आया फिफ्टी। अब आप कहोगे यहाँ फिफ्टी तो है नहीं, वो गलती से यहाँ पे क्रॉप करते हुए कट गया है, आप याद रखना जो ऑप्शन डी है ना वो यहाँ पे कट गया है, ऑप्शन डी में यहाँ पे फिफ्टी रहना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी इज़ करेक्ट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें क्या बोला गया, जीरो फाइंड करना। तो जीरो फाइंड करना तो आसान है यार, जो भी पॉलिनोमियल दिया है ना इसको आप कंपेयर कर दो जीरो से, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लो। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या, माइनस पाँच इधर और टू चला जाएगा डिवाइड में, यानी माइनस फाइव बाई टू।
तो माइनस फाइव बाई टू कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन बी। ठीक, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला जो क्वेश्चन है इसमें हमसे बोला गया है कि अगर पी एक्स इतना है और एक्स की जगह हम ये वैल्यू पुट करें तो किसके बराबर आएगा। तो ठीक है भाई, पुट कर देते हैं। अपने पास देखो क्या है, पी और अंदर क्या है एक्स। ठीक, एक्स की जगह हमें क्या पुट करना है, टू रूट टू। तो मैं सीधा लिख रहा हूँ two root two is equal to, यहाँ पे एक्स का स्क्वायर है, एक्स की जगह पे टू रूट टू पुट करना है, यानी कि हो जाएगा टू रूट टू का होल स्क्वायर माइनस में कितना है टू रूट टू एक्स है, तो टू रूट टू की जगह टू रूट टू लिखा और एक्स, ठीक है, जो एक्स है इसकी वैल्यू टू रूट टू लिख दी, तो यहाँ पे आ गया टू रूट टू। फिर प्लस में कितना है, वन है, प्लस में वन लिख दिया, है ना। फिर से समझा देता हूँ, जहाँ जहाँ पे एक्स था मैंने एक्स की वैल्यू क्या रख दी है, टू रूट टू। ठीक है, जैसे ही इतना हुआ अब हम आगे कैलकुलेशन करने की मेहनत नहीं करेंगे, क्यों, क्योंकि ये दोनों चीज़ें सेम है। देखो यार, यहाँ पे टू रूट टू का स्क्वायर है, यहाँ पे two root two into two root two, यहाँ पर भी ये दो बार हो गया, मतलब स्क्वायर ही तो हो गया टू रूट टू का, तो यानी कि ये और ये तो सेम ही चीज़ हो गई ना, तो मेहनत क्यों करनी कैलकुलेशन में कि क्या आएगा, सीधा ये कट के जीरो हो गया। ठीक है, यहाँ पे कितना आया वन, खत्म, यानी इसका आंसर कितना आएगा वन, यानी ऑप्शन बी। ठीक, चलिए अब आगे चलते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें बोला गया है कि हमें ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है अगर x माइनस ए इसका एक फैक्टर होगा तो। ठीक है, तो जाहिर सी बात है अगर ये इसका फैक्टर है तो हमने फैक्टर थ्योरम में पढ़ा है कि जो फैक्टर है उसको रख दो जीरो के बराबर। यहाँ से वैल्यू कितनी मिल गई एक्स की ए। अब अगर मैं इसमें एक्स की जगह पे ए पुट करूँ, क्योंकि ये इसका फैक्टर था, तो ए पुट करने के बाद इसकी वैल्यू जीरो के बराबर होगी। ये सब हमने पढ़ा हुआ है ना, तो मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, यहाँ पर सीधा उतार रहा हूँ मैं इसको। अगर आपको डिटेल में देखना है तो आप लेक्चर्स की वीडियो देख लेना। ठीक है, ये कितने के बराबर हो जाएगा जीरो, कब होगा at x is equal to जो भी आया ये ए, ये हमने फैक्टर थ्योरम में पढ़ा था। ठीक है ना, कि अगर ये फैक्टर है तो यहाँ से इसको जीरो के बराबर रख के वैल्यू निकालो। ठीक है, एक्स की जो भी वैल्यू आए उस पर जो भी ये पॉलिनोमियल था, ठीक है, ये जीरो के बराबर होना चाहिए। बस अब क्या करो, एक्स की जगह ए पुट कर दो, तो यहाँ पे एक्स है, एक्स की जगह पे ए पुट करेंगे तो एक्स क्यूब की जगह ये नज़र आएगा ए क्यूब माइनस यहाँ पर ए है, एक्स की जगह ए से पुट कर दो, फिर टू एक्स है, एक्स की जगह ए प्लस में ए है माइनस में वन है इज इक्वल टू जीरो है। ठीक है, तो देखो यार ये दोनों तो ख़त्म हो गए क्योंकि ए इंटू ए स्क्वायर ये ए क्यूब बनेगा, ये ए क्यूब है ख़त्म। यहाँ पर ये टू ए प्लस में ए कितना ए हो जाएगा थ्री ए, माइनस वन उधर गया प्लस वन, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई थ्री। ठीक, चलिए अब आगे चलते हैं। अब देखो जो अगला क्वेश्चन है इसमें बोला गया फैक्टराइज। अपने पास क्या है, अपने पास है one plus sixty four x cube. तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, देखो यार वन को अगर मैं वन का क्यूब लिख दूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ना, वन का क्यूब भी वन ही होता है।
इसी तरह से जो सिक्सटी फोर है ये फोर का क्यूब होता है, एक्स का क्यूब तो पहले से है तो इनका होल क्यूब लगा देता हूँ, ठीक है ना। तो फोर का क्यूब सिक्सटी फोर हो गया, एक्स का क्यूब ये रहा। अब यहाँ पे मुझे डायरेक्ट नज़र आ रहा है कि यार यहाँ तो मैं फॉर्मूला लगा सकता हूँ। कौन सा फॉर्मूला लगा सकता हूँ मैं, x cube plus y cube का। कितना होता है ये, ये होता है एक्स प्लस वाई, फिर ब्रैकेट में x square minus x y plus y का स्क्वायर, ठीक है। तो ये फॉर्मूला लगाऊं अगर मैं तो मुझे क्या मिलेगा, देखो यहाँ पे x है, यहाँ पे वन है, यानी x की वैल्यू वन पुट करनी है, यहाँ पे y है, यहाँ पे फोर एक्स, यानी y की वैल्यू फोर एक्स पुट करनी है। तो पहले है x प्लस वाई, यानी दोनों को जोड़ दिया तो हम वन और फोर एक्स दोनों को जोड़ देंगे। फिर ब्रैकेट है, ब्रैकेट के अंदर क्या है, x का स्क्वायर, अपने पास x की जगह वन है तो वन का स्क्वायर माइनस में x इंटू वाई, एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू फोर एक्स, फिर प्लस वाई का स्क्वायर है, वाई की वैल्यू फोर एक्स है, इसका स्क्वायर लगा दो। कितना हो जाएगा देखो, one plus four x, one का स्क्वायर वन हुआ, minus one into four x, four x होगा, प्लस यहाँ पे फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, यानी कि सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। तो ये हो गया। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, फैक्टराइज करना है हमें, ठीक है। यहाँ पे ए का cube minus eight b cube minus sixty four c cube minus twenty four a b c. तो देखो यहाँ पे हमने एक फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, इसमें तीन बार क्यूब आता है। पहले वो फॉर्मूला लिख दूँ, ठीक है ना। कुछ कुछ इससे इसकी शक्ल मैच कर रही है, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है, ठीक है। अगर मैं ये फॉर्मूला लगाता हूँ यहाँ पर तो ये जो फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, इसकी वैल्यू क्या आती है देखो, पहले वो लिख देता हूँ। इसकी वैल्यू यहाँ पे आती है, पहले x plus y plus z तीनों को ऐड कर दो, फिर यहाँ पर तीनों को अलग अलग स्क्वायर कर दो, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर, फिर माइनस में एक बार एक्स वाई, फिर माइनस में वाई जेड, फिर माइनस में जेड एक्स। ये वैल्यू आएगी इस फॉर्मूले की। लेकिन उससे पहले मुझे इस क्वेश्चन को बिल्कुल इसके जैसा बनाना होगा। इसके जैसा मतलब यहाँ पे जो भी है सबका क्यूब है, यहाँ पे ए है तो ए का क्यूब है, ठीक है, ये तो चीज़ चीज़ तो ठीक है, ठीक है। अब आप अगर आगे देखोगे तो यार फॉर्मूले में तो यहाँ प्लस होना चाहिए, जबकि अपने क्वेश्चन में माइनस है, है ना। तो पहले इस माइनस को ठिकाने लगाना पड़ेगा। हम यहाँ क्या लिख देंगे, प्लस। फिर क्या करेंगे हम यहाँ लिख देंगे कि भाई जो एट होता है ये किसका क्यूब होता है, टू का, और जो माइनस था वो अंदर लिख दो, ठीक है ना। अब देखो क्योंकि यहाँ पे एक्सपोनेंट ऑड पावर है तो माइनस टू का क्यूब ऑड ही नंबर आएगा। अब यहाँ पर देखो क्योंकि यहाँ पे पावर ऑड है तो माइनस टू का क्यूब नेगेटिव आएगा, यानी कि माइनस टू का क्यूब कितना हो गया, माइनस एट, तो माइनस का काम खत्म। इसी तरह से हम आगे फॉर्मूले में देखें तो प्लस में जेड का क्यूब है, जबकि यहाँ पे तो माइनस है, तो फिर से प्लस माइनस को ब्रैकेट के अंदर लिख दिया, ठीक है ना। यहाँ पर देखो जैसे पहले प्लस माइनस माइनस हो गया था, बैलेंस हो गया, वैसे प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, क्योंकि जो हम एक्सपोनेंट लगाएंगे वो ऑड नंबर होगा।
ठीक, अब यहाँ पे सिक्सटी फोर सी किसका क्यूब होगा, फोर सी का क्यूब होगा, ठीक है ना। तो यहाँ से माइनस फोर का cube minus sixty four C का क्यूब ये रहा। सब कुछ आपको देखो क्लियर होना चाहिए कि बिल्कुल इसके जैसा हमें बनाना होता है। दोनों जगह प्लस था तो यहाँ पे दोनों जगह प्लस क्रिएट करेंगे, तो माइनस को अंदर लिख दिया, प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। यहाँ पे अगर ऑड है तो, अगर इवन पावर होती तब नहीं होता, तब तो वो माइनस प्लस बन जाता, बट यहाँ पे ऑड पावर है तो हम ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखो माइनस में क्या है, थ्री एक्स वाई जेड, तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे माइनस थ्री, यहाँ पे एक्स की जगह छोड़ दी, वाई की जगह छोड़ दी, जेड की जगह छोड़ दी, ठीक है ना। यहाँ पर जो क्यूब होता है उसको एक्स बोलते हैं, तो यहाँ पे एक्स की जगह ए आ रहा है, वाई की जगह माइनस टू बी आ रहा है, जेड की जगह माइनस फोर सी आ रहा है। तो मैंने एक्स की जगह ए लिख दिया, वाई की जगह माइनस टू बी लिख दिया, जेड की जगह माइनस फोर सी लिख दिया। अगर मैं आप कैलकुलेट करूँ तो मुझे यही वैल्यू मिलनी चाहिए, करके देख लो चाहे थ्री टू जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ठीक है ना। Minus minus plus, plus minus फिर से माइनस आ गया, यहाँ पे ए बी सी, यहाँ पे ए बी सी, ठीक है ना, सब कुछ वही है। तो मतलब अब ये इसकी फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। अब हम इसके बदले में ये फॉर्मूला लिख सकते हैं, मतलब पहले x plus y plus z कर दूँ, यानी तीनों को जोड़ दूँ, तो एक्स की जगह ए है प्लस वाई की जगह माइनस टू बी, ठीक है, माइनस टू बी प्लस करोगे तो प्लस माइनस माइनस ही हो जाना है वो, फिर प्लस में सी, सी की जगह माइनस फोर सी है तो plus minus minus four c, ठीक है। फिर यहाँ पे एक्स का स्क्वायर यानी कि ए का स्क्वायर, ठीक है ना, यहाँ की बात कर रहा हूँ अब, ठीक है ना, तो यहाँ पे एक्स की स्क्वायर की जगह ये आ गया, फिर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर जोड़ दो, प्लस में वाई का स्क्वायर, वाई क्या है माइनस टू बी इसका स्क्वायर, फिर जेड का स्क्वायर क्या है माइनस टू सी, जेड का स्क्वायर हो गया। फिर इसके बाद देखो क्या चल रहा है, इसके बाद है minus x y minus y z minus z s, ठीक है, यानी कि माइनस एक्स वाई जगह छोड़ दी, माइनस वाई जेड के लिए जगह छोड़ दी, माइनस जेड एक्स के लिए जगह छोड़ दी, ठीक है। आप वैल्यू रख देते हैं एक्स वाई, एक्स की जगह ए, ठीक है ना, फिर से बोल रहा हूँ याद रखना, एक्स की जगह ए, वाई की जगह माइनस टू बी, जेड की जगह माइनस फोर सी पुट करना है। तो यहाँ पे एक्स वाई यानी कि ए इंटू में माइनस टू बी, फिर माइनस टू बी इंटू में माइनस फोर सी, फिर माइनस फोर सी इंटू में ए। अब इसको बस कैलकुलेट करना है, तो यहाँ हो जाएगा a minus two b minus four c, a का स्क्वायर ए स्क्वायर हुआ, प्लस माइनस टू का स्क्वायर फोर बी का स्क्वायर हुआ, प्लस इसको स्क्वायर करेंगे तो माइनस टू का स्क्वायर फोर सी स्क्वायर हुआ, फिर minus minus plus two a b, फिर minus minus plus minus minus ही रहेगा, यहाँ से टू फोर जा एट हो जाएगा बी और सी, फिर यहाँ से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा फोर ए और सी। तो ये हो गया अपना क्वेश्चन, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अब देखो जो अगला क्वेश्चन है इसमें हमें इसको एक्सपेंड करना है, तो यहाँ तो सीधा सीधा फॉर्मूला लग जाएगा, है ना। कौन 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 सा फॉर्मूला लगेगा, x plus y plus z का होल स्क्वायर कितना होता है, ये होता है x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. ठीक, ये फॉर्मूला अगर मैं यहाँ पे लगाऊँ तो मेरे पास देखो क्या है, मेरे पास पहले जो है कॉपी कर रहा हूँ three a plus four b plus five c का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर x की वैल्यू हो गई थ्री ए, वाई की वैल्यू हो गई फोर बी, जेड की वैल्यू हो गई फाइव सी। तो पहले एक्स स्क्वायर यानी three a square plus y square यानी four b square plus z square यानी कि फोर फाइव सी स्क्वायर, फिर plus two x y two y z two z x यानी कि two x y plus two y z plus two z x. ठीक है, एक्स की जगह फिर से वही थ्री ए और वाई की जगह फोर बी, जेड की जगह फाइव सी, तो यानी कि three a into four b, फिर फोर बी इंटू में फाइव सी, फिर फाइव सी इंटू में थ्री ए। ठीक, कितना हो जाएगा देखो यहाँ पर थ्री ए का स्क्वायर कितना हो गया nine a square, four b square कितना हो गया फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, बी का square b square, five c square कितना हो गया फाइव का square twenty five c square plus two three जा सिक्स, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, साथ में ए और बी मल्टीप्लाई में प्लस टू फोर जा एट, एट फाइव जा forty b c plus two five जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी ए सी, ये हो गया। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अगर x minus one by x की वैल्यू वन होती है तो इसकी वैल्यू बता दो। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हमें क्या गिवन है x minus one by x, इसकी वैल्यू हमें दी गई है वन। हम बोलेंगे स्क्वायर बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया है ना। तो स्क्वायर क्या होता है इसका, देखो ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी ए का स्क्वायर ए की जगह एक्स है, प्लस बी स्क्वायर बी की जगह वन बाई एक्स है, माइनस टू ए बी की जगह वन बाई एक्स है, इज इक्वल टू वन का स्क्वायर वन। ठीक है ना, सीधा सीधा फॉर्मूला लग गया यहाँ तो। तो देखो यार एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर रहने दो, ठीक है, इसके बाद वन का स्क्वायर वन हुआ, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर यानी कि हो जाएगा one divide by x square. यहाँ पर इससे कट गया तो टू वन जा टू बच गया, इज इक्वल टू कितना है वन है। तो यहाँ से x square plus one by x square की तो वैल्यू में निकालनी ही है, माइनस टू उधर जाएगा प्लस में वन प्लस टू यानी थ्री, इसकी वैल्यू थ्री आ गया। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी हो गया। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.